अरे आपने इसाहिब की इशान में जो की इंडिया का most wanted है, terrorist है, US की list में है, उसकी इशान में इतने तो कसीदे पड़े आपने, इतने तो कसीदे पड़े आपने, जवाब ले लिजे, शेजात कुनावाला, इर्शात साथ, देखे, हमें और आपने अंतर कैं, मैं आपको फिर में पूरी दुनिया ने कहा है, यहां तक कि चीन ने भी माना है कि वो आतंकवादी है, आज उसका बचाव करने पर आप लोग उतराए हैं, सोचे कि आप कि इस गर्द में फसे हुए हैं, कि ओसामा बिन लादिन जो इंसानियत का दुश्मन है, उसको भी आप तथाकतित इस साइद को सहाब बोलते हो, यही है आप में, आप में और हम में अंतर, यही चीज है कि आपके लिए साब होता है, हाफिस साइद और उसामा, हमारे लिए साब होते हैं सुंदर पिचाई और सत्या नडेला, यहीं अंतर है सोच का, एक सोच है जो विभाजनकारी तोड़ने की और डिस्टॉइ करने की और एक सोच है, जो कंस्ट्रॉक्टिव सोच है और इसलिए, दुन्या ने भी आपका वहिश्कार कर दिया है। अच्छा एक और बाद, इंडिया का most wanted है, अधिती जी, साउधी अरेबिया, साउधी अरेबिया ने भी ओसामा बिन लादिन को बाहर कर दिया था, अपने मुल्क से, वहाँ पर तो मक्का मदीना है, अब उससे बड़ा कोई मुस्लिम देश हो सकता है आपकी नजरों में, जिस साउधी अरेबिया ने डिसोन कर दिया उसामा बिन लादिन को, उसको पाकिस्तान कहता है कि ये शांती का मसिया है, और PTI की जो नेता है, वो कहते है, अगर पाकिस्तान के लिए उसामा बिन लादिन हीरो है, और अमेरिका विलन है, तो अमेरिका के डॉलर पर पलते क्यों हो आज PTI के नेता को घोशित करना चाहिए कि पाकिस्तान एक भी डॉलर अमेरिका का नहीं लेगा जवाब ले ले जवाब ले जवाब ले जवाब ले जवाब ले जवाब देखें बात सरी ये है कि आप अमेरिका को अपना Lord and Master मानते होंगे लेकिन हम तो नहीं मानते हैं ना पहले तो अमेरिका जवाब ले कर अमेरिका का पैसा ले कर क्यों आप लो कितना इतरा रहे वापिस कर दीजिए अमेरिका ने सिरिया में क्या किया वेतना है में मार खाके जूते खाके वहाब से वह लिकले तो अमरीकनों को खुद भी बहुत जवाब करना पड़ेगा तो आप अमेरिका के पैसे क्यों लेते हैं परिश्टे नहीं हैं हमें वो समझते हैं कि हम गैर सिम्हारा ना हमारी ह जो दुनिया में एक बंब इस्तमाल किया इस सरफ अमेरिका लें है और माप अमेरिका के डॉलर लेना बंद कर वताइए तो उनका उन को अगर वो किसी को डेक्लेयर कर देते हैं कि यह वेशब करते हैं तो इसका मतलब यह नहीं कि वो देशब गर्दी है ना वो तो जब पाकि आपके यहां तो साहब माना ही जाता है आतंकियों को आपने दिखा दिया आपके आपके यहां साहब है यह आपने दिखा दिया श्यजाद देखे आज रादी का खेडा नहीं आई परंतु उनकी पूरी कभी यहां पर पाकिस्तान के प्रवक्ताओं ने की है जिस प्रकार से स्टार्टिंग में इरिशाद ने कहा कि गांधी की सरकार आएगी तब देख लेना और जो भाशा सहाब बोलना आतंकियों को जो भाशा इस् तो खुदी हट गई पूरे डिबेट से नहीं एक खुछ भी बोलना नहीं चाहिए और यहां पर लेकिन सवाल जो है वो उजमा कारदार इसमें मुस्कुराने की बात नहीं मेडम यह तो आपके तो आपके आप तो देखातगरदी का रिकॉर्ड है उस पर तो किसी को शर मान तो आपके और फॉर पर और खास्तों फे अफगाल स्तान में जो आप कारवायां वहां से बैठके यहां करवायां करवा रहे ना वहीं हमारी जो इंटेलिजिन्स एजन्सी ना 26 है और वह दुनिया की बेग्तरी एंटेलिजन्स एजिस हैं उनको वैसे ही जैसे आपकी पहु पाकिस्तान का असली चेराज बेनकाब हुआ कि इनकी एजनसी को पता था और पाकिस्तान ने जान बूच के तथा कटिक शहीद उसामा बिन लादिन को शरण दी मुझे लगता है आज का ये शो जो है जो बाइडन को देखना चाहिए दो नाम आपको बताकर जारी हूँ जरह अगली बार आईएगा जीदेश पर डिबेट करने तो उनके बारे में पढ़कर आईएगा एक है लेफटेनेंट उमर फयाज और दूसरे है राइफल मैन और अविजे तो अगली बार जब आईएगा तो उनके बारे में पढ़कर आईएगा मानवा दिकारों की दुआई देने से पहले और जाने से पहले हमें आपसे कहना है सरहत पार से आतंगवाद का मुद्दा शायद इस वक्त दुनिया को परिशान करने वाला सबसे बड़ा मुद्दा होना चाहिए था क्योंकि इस मुद्दे से जुड़े हैं तीन ऐसे मुल्क जिनके कुल आबादी इतनी है कि पुरी दुनिया पर हुकूमत कर सकते लेकिन जहां पाकिस्तान खुद आतंग की खेती कर रहा है तो चायना उसमें खाथ पानी डाल रहा है और बचा भारत जो हर अंतराष्ट्रे मंच पर इन दोनों मुल्कों को कड़गरे में खड़ा करने की कोशिश कर रहा है तो सोचिएगा जरूर आखिर कब तक हम सयुक्तराष्ट्र जैसे बेदम संगठनों पर पाकिस्तान और चायना को बेनकाब करते रहेंगे ये दोनों मुल्क एक अड़सा पहले ही बेनकाब हो चुके हैं क्या सयुक्तराष्ट्र में इतनी ताकत है कि आतंगवाद को अपनी सरजमी पर बढ़ावा देने वाले पाकिस्तान को सबक सिखा सके क्या स्युक्त राश्ट्र में इतना माददा है कि वो पाकिस्तान में छिबे भारत के most wanted आतंकियों को बचाने वाले चाइना की वीटो पार को छीन सके खत्म कर सके इन सवालों के जवाब हमें और आपको सब को पता है फिर आखिर हम क्यों और कब तक स्युक्त राश्ट्र जै अमेरिका का तो हतियारों का बाजार है और उसे वो बाजार चाहिए भी भारत और पाकिस्तान दोनों में ही उसे बाजार नजर आता है आतंकियों को तो वो तभी देखता है जब खुद उसकी जमीन पर कोई हमला होता है तो ऐसे में अमेरिका से भी हमें बेहिसाब उमीदे रखने से कुछ हासिल होने वाला नहीं है तो सवाल हम करें क्या एक तरफ चाहे ना तो दूसरी तरफ पाकिस्तान हमें इन दोनों पर नकेल कसने के लिए खुद को एकनॉमिक सुपर पार बनाना होगा जिसके पास पैसे हैं जिसके पास ताकत है इस दुनिया में बात्शाहत उसी की है कसम सविधान की में फिलाल इता ही फिर मुलाकात होगी कल रहात 8 बजे